पर्सबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राई जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरट नमस्कार रिशिवानी और आप देख रहे हैं फर्सबाइट.tv आईनेस डालते हैं आची कुछ प्रामुक खबरों पर टूलकिट केस दिसंबर से निकिता दिशाज शांतरू रच रहे थे साजिश दिल्ली पुलिस का दावा दिल्ले पुलिस के सूत्रों का कहना है कि निकिता दिशाष शांतनु समित काई लोग दिसंबर 2020 के पहले सब्ता से पुनित के माध्यम से पो एटिक फाउंडेशन की साथ सक्रिय रूप से शाजिश रच रहे थे भारत में पिछले 24 गंठे में कोरोना वायरस के 921 नए मामले सामने आये हैं जिसके साथ ही कुल पॉजिटिव मामलों की संख्या एक करोर नौ लाग पच्चिस अजार साथ सोतास हो गई है वहीं पिछले 24 गंठे में हुई एक क्यासी नई मौतो के बाद कुल मौतो की संख्या एक करोर पच्पन लाग आट सो तेरा हो गई है बसंद पंचमी के मौके पर आयोधिया में रामलला को खादी से बनी पोशाक पहनाई जाएगी इस पोशाक को स्यम योगी आदित्यनाद को सौपा गया है प्रिधान मंधिर नरींद्र मोधी ने मंगलवार को उतकडेश की वहराजय सुहेल देवके स्माराक का सिलान नाश किया इस दौरान कारिकरम में यूपी के मुक्यमांत्रियों गिरिट्यनाद मी मौजूद रहे बिहार से चुड़ा जम्मू कश्मीर का आतंकीतार एक संदिक्द गरफतार हतियार सप्लाइ करने का है आरोग गरफतार किये गए जावेट की पिता का कहना है कि इस तरह की कोई बात नहीं है वह इस तरह का काम नहीं करता था वह काफी बिमार है आज के लिए बस उतना ही देखते रहें फर्सवाइट.टीवी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्रीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कार